हे गाईज दिस इस दिक्षा जुही वेलकम तो माई चैनल इजी तू लेर्न गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे और्गनाइजेशन एंड एफन्टीज ओफ क्रोसोप तर्जी मीन्स गाईज क्रोसोप तर्जी के संग्ठन और समानताओं के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल कैरेक्टर ओफ क्रोसोप तर्जी मीन्स गाईज क्रोसोप तर्जी के सामाने लक्षों के बारे में गाईज ये डेवोनियन काल की सुरुआत में दिखाई दिये लेकिन अब कोलिन कैंथस की दो प्रजातियों द्वारा ही इनका प्रतनेधित्व किया जाता है इनका जो सरीर होता है वो बड़े खुरदूरे स्केल्स यानि सलकों के द्वारा ढखा हुआ होता है गाईज इनकी जो पूश होती है उनमें तीन लोब यानि तीन भाग होते है गाईज जो नोटो कार्ड का पिछला भाग होता है वो मध्य लोब में फैला हुआ होता है जो की सबसे छोटा होता है टू पेर्स ओफ फिन्स दा पेक्टोरल और पेल्विक आर अटाज़ड तू दियर रिस्पेक्टिव गिर्डेल्स मिन्स गाईज पंखो के दो जोड़े पेक्टोरल और स्रोडी यानि पेल्विक अपने अपने कमर बंद से जुड़े हुए होते है नेक्स गाईज अब हम बात करेंगे ओर्गनाजेशन ओफ क्रोसोप तरजी मिन्स गाईज क्रोसोप तरजी के संगठन के बारे में वन मेजर ट्रेट ओफ दा सबक्लास इस दा डिविजन ओफ दा इसकल इंटो एन एंटेरियर और इथेमो इस फेनोईडल व्यूनिट एंड अपोस्टेरियर यूनिट गाईज इस उपवर का एक मुख के लक्षण इसकल यानि की खोपडी का एक एंटेरियर या इथेमो इस इस फेनोईडल इकाई और एक पोस्टेरियर इकाई में विभाजन होना भी है दा बेस ओफ इसकल एंड वर्टिब्रल कॉलम आर इनकम्प्लीटली ओसिफाइड एलाउ दा परजिस्टेंस तू वैरियस डिग्रीज ओफ दा इनीसियल इसकलेटल एक्सिस और नोटो कार्ट म इन्स गाईज खोपडी और कसेरु की स्तंब का आधार अपूर्ण रूप से अस्ति पंजर है प्रारंभी कंकाल अच्छ या फिर नोटो कोर्ड के विभिन डिग्री तक दिर्टा को एलाउ करता है मस्तिस्क अपेच्छा की तकम बाहरी विवेधन प्रदर्सित करता है और कपाल छमता से कम होता है नेक्स्ट गाईज अब हम बात करेंगے F&Ts of crossopteryg Means गाईज crossopteryg की समानताओं के बारे में body is covered with scales which is a balance with ambivia Means गाईज जो crossopteryg का सरीर पे पाया जाने हैं इसकेल्स हैं यानि की सल्क हैं वो उबह चरू से समानता दिखाता है डाइफाई सेरकल काउडल फिन और शिकुरी हुई संग धमनियों की उपस्थिती डाइपनाई के साथ समानता दिखाती है तो गाइज आज के स्टूडियो में बस इतना है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लेगी तो प्लीज इसे सेर करें साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू